नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं super tet maths दो हज़ार उन्नीस। ठीक है दोस्तों, तो आपके इस बार paper में कैसे प्रश्न आने वाले दोस्तों, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों ये प्रश्न देखेंगे जो हमेशा हर paper में पूछा जाता है, औसत का, ये एवरेज का, कि अगर तीन लड़कों की औसत आयु पंद्रह वर्ष दे रखा है। ठीक है दोस्तों, तो ये क्वेश्चन को आप आज हम जल्द से जल्द बताएंगे, आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेना है। ठीक है, अगर आपका हम मानते हैं कि आप लोग अगर super tet का paper दे रहे हैं तो आपकी बेसिक काफ़ी अच्छी मानी जाएगी दोस्तों। ठीक है, अगर आप तीन लड़कों की औसत आयु पंद्रह वर्ष है तो दोस्तों यहाँ से तुरंत तीन लड़के की आयु पंद्रह वर्ष है तो इनकी कुल आयु निकाल लेंगे तीन गुणे पंद्रह करके, तो दोस्तों इनकी कुल आयु हो जाएगी पैंतालीस वर्ष। ठीक है, अगर इनकी कुल आयु पैंतालीस वर्ष है दोस्तों, यदि उनकी कुल आयु, ठीक है, हमने कुल आयु निकाली, तो क्या बोला प्रश्न में, उनके आयु के अनुपात इस अनुपात में दोस्तों, जो दोस्तों आपकी पैंतालीस वर्ष आई है इसका अनुपात दे रखा है, इसको मान लेते हैं कि three x five x into seven x, तो मतलब इनका जोड़ कितना हो जाएगा दोस्तों, मतलब इसका हो जाएगा three x plus five x plus seven x. ठीक है दोस्तों, बराबर आपका हो जाएगा पैंतालीस। अगर तीनों को जोड़ ले, सात पाँच बारह, पंद्रह एक्स बराबर पैंतालीस दोस्तों। तो दोस्तों हमें यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी, x की वैल्यू आ गई हमारी तीन। ठीक है, पंद्रह तीन पैंतालीस। तो दोस्तों आज जल्द से जल्द होगा, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह तिया यह पैंतालीस लिखा था दोस्तों। तो यहाँ से आ गया x की वैल्यू तीन। तो हमें क्या बोला गया था दोस्तों, सब सबसे छोटे लड़के की आयु हमें क्या होगी, तो हमने x की वैल्यू निकाल ली तीन होगी। तो दोस्तों बस थ्री इंटू एक्स, मतलब छोटे लड़के की आयु ये है हमारी थ्री एक्स है, जो सबसे बड़ा बच्चा होगा वो इसकी आयु होगी सेवन एक्स और बीच वाले की फाइव एक्स। तो छोटे लड़के की आयु पूछा गया दोस्तों, बस हमने पता था छोटे लड़के की आयु हमने मानी थी तीन एक्स, तो थ्री इंटू थ्री कर देंगे दोस्तों तो आ जाएगा आपका नाइन, एक्स की वैल्यू नाइन आई थी भी। तो छोटे लड़के की आयु दोस्तों नौ वर्ष हो जाएगी। अगर प्रश्न में पूछा होता दोस्तों कि बड़े लड़के की आयु क्या होगी, तो सात था ये ना, तो यहाँ पर सेवन इंटू एक्स कर देते, मतलब सेवन गुणे थ्री मतलब ट्वेंटी वन वर्ष। तो दोस्तों ऐसे ही आसानी से आप अगर एवरेज का कोई भी क्वेश्चन paper में आएगा औसत से तो आपको कर लेना होगा दोस्तों। ठीक है, तो आज हम बहुत ही अच्छे अच्छे प्रश्न देखेंगे। ये सब प्रश्न दोस्तों आपके paper में आए हुए प्रश्न है, कोई सी जी एल में आया हुआ होगा या एस एस सी में आया हुआ होगा। ठीक है, तो आपको ऐसे कोई प्रश्न नहीं दिए जाएंगे दोस्तों जो paper में नहीं आते। तो दोस्तों इसमें होता है कि आपको देखने में प्रश्न सरल लगता है, लेकिन आप उस समय कंफ्यूज हो जाते हैं। दोस्तों देखिए जैसे यहाँ पर ये तीन लिखा है, ठीक है, कभी कभी यहाँ ऐसे लिखा रहता है तीन लड़के, तो आपको ज़्यादा आसानी होती है, तो तीन गुणे पंद्रह तुरंत कर लेते हैं। तो दोस्तों यही सब बातों का आपको छोटी छोटी बातों को ध्यान रखना होगा। कभी भी कहीं पर भी अगर औसत आयु लिखा है या औसत लिखा तो आपको पहले कुल निकाल लेना होगा। ठीक है, कुल का मतलब क्या होता है, तीन लड़कों की औसत आयु पैंतालीस वर्ष है तो मतलब उनकी कुल आयु होगी वो सॉरी अगर उनकी औसत आयु अगर पंद्रह वर्ष यहाँ दे रखा है हमें, ठीक है, पंद्रह वर्ष है तो तुरंत ही आपको पता चल जाएगा कि उनकी जो कुल आयु होगी वो पैंतालीस वर्ष होगी। तो वही पैंतालीस वर्ष की इनका अनुपात ये दे रखा है, तो ऐसे करना था। ठीक है, तो चलिए अब देखेंगे दूसरा प्रश्न दोस्तों।
तो दोस्तों दूसरा प्रश्न देखते हैं आज का कि अगर लिखा कि एक कक्षा के चालीस छात्रों द्वारा प्राप्त अंकों का औसत छियासी है, छियासी है दोस्तों। तो हमने क्या बोला दोस्तों, अगर आप ऐसा देखेंगे तुरंत ही सबसे पहले क्या करेंगे, चालीस छात्रों का औसत कितना दिया छियासी, तो तुरंत ही आपको दोस्तों क्या करना होगा, गुणा करना होगा, चालीस गुणे छियासी कर देंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों। देखिए ऐसा गुणा करने से अच्छा इस तरह आप ज्यादा गुणा करेंगे कि छियासी गुणे चालीस, ठीक है, कि आपको सिर्फ चार का गुणा करना पड़े, जीरो आप बढ़ा लेंगे, चार छंग चौबीस का चार, चार अट्ठे बत्तीस, दो चौंतीस दो सौ, ठीक है, थ्री थ्री फोर जीरो इनका औसत आ गया, इतना आ गया, ठीक है। यदि क्या गया आगे प्रश्न में क्या लिखा दोस्तों, ध्यान से पढ़िएगा। यदि पांच सर्वाधिक अंकों को निकाल दिया जाए दोस्तों, तो पांच सर्वाधिक अंकों को निकाल दिया जाए तो औसत आपका एक अंक कम हो जाता है। तो मतलब आपका जो छियासी आ रहा था औसत तो पचासी हो जाता है। तो शीर्ष पांच छात्रों का औसत अंक हमें बताना है कि जो टॉप फाइव के बच्चे थे उन्होंने कितने अंक अर्जित किए। तो दोस्तों आपको एक चीज ध्यान देना होगा, आप लोग क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा है कि पांच सर्वाधिक अंकों को निकाल दिया जाए, ये है दोस्तों पांच सर्वाधिक छात्रों के अंक को निकालना है। तो मतलब यहाँ पर कक्षा के चालीस छात्र दिए थे, अगर दोस्तों हम चालीस में से पांच बच्चों को हटा दें, क्या कर दे दोस्तों, आपके चालीस में से पांच बच्चों को हटा देते हैं तो कितना बचता है पैंतीस। तो दोस्तों बोला कि अगर पैंतीस बच्चों हो गए तो उनके जो क्या था, उनके अंकों का औसत छियासी था, तो उनका जो औसत बाद में हो रहा है वो एक अंक कम हो जा रहा है। तो मतलब दोस्तों आपका छियासी में से एक कम हो गया तो कितना बचा दोस्तों, पचासी बचा। तो दोस्तों आपको ये फिर तुरंत जैसे आपको दो अंक मिले, ठीक नहीं, तो आप तुरंत ही इनका भी औसत आप तुरंत निकाल लेंगे, मतलब कुल निकालेंगे, औसत आपको दे रखा, तो मतलब पैंतीस गुणे पचासी तुरंत करना होगा दोस्तों आपको ऐसे टाइम में। तो गुणा कर लेते हैं जल्दी से, आठ पचास पच्चीस का पाँच, पाँच या पंद्रह, दो सत्रह दोस्तों, ठीक है। जैसे भी दोस्तों आपको गुणा हो सके कर लीजिएगा कम से कम टाइम में। आठ पंचालीस का जीरो होता है दोस्तों, ठीक है, आठ त्रिक चौबीस, चार अट्ठाईस, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों, तो आपको बचा पाँच सात नौ दो। तो दोस्तों इनका औसत कितना आ गया, ये आ गया टू नाइन, और पहले वाले छात्रों का औसत आया था दोस्तों थ्री थ्री फोर जीरो। तो दोस्तों इन दोनों का जो हमें कुल आया था, मतलब क्या था, औसत दिया था, तो हमने सारे जो अंक आए थे वो हमने निकाल लिए। तो दोस्तों अगर हम इसको घटा दिया जाए, ठीक है, थ्री थ्री फोर जीरो से, मतलब थ्री फोर फोर जीरो में से दोस्तों अगर हम टू नाइन सेवन फाइव घटा दें तो दोस्तों हमें क्या मिलेगा पता है, जो टॉप के फाइव बच्चे थे उनके नंबर मिल जाएंगे घटाने से। दस में से पाँच गया पाँच, यहाँ बचा तेरह में से सात गया छः, यहाँ बचा दोस्तों आपका तेरह में से नौ गया चार, ठीक है, ये कट गया। तो दोस्तों आपके जो टॉप फाइव के बच्चे थे उनके नंबर आए थे चार सौ पैंसठ नंबर, ठीक है, कितने आए थे, चार सौ पैंसठ नंबर जो हमारे टॉप फाइव बच्चे थे उनके नंबर आए थे टोटल, ठीक है, चार सौ पैंसठ नंबर।
तो उनके कुल नंबर तो ये थे। तो दोस्तों हमें प्रश्न में पूछा क्या गया, ये ध्यान से देखिए, शीर्ष पांच छात्रों का औसत अंक निकालना। दोस्तों पांच छात्रों का औसत निकालने के लिए क्या करना होगा, बस पांच से भाग देना होगा, ठीक है। मतलब चार सौ पैंसठ में आप जैसे पांच से भाग देंगे तो आपका ये औसत अंक आ जाएगा, ठीक है। ये कुल अंक है अभी। तो पाँच नवा पैंतालीस, पाँच तीन पंद्रह, मतलब सभी बच्चों का एवरेज अंक था तिरानवे नंबर। तो दोस्तों जो पहले पांच बच्चे थे सभी के नंबर आए थे तिरानवे नंबर का औसत था, ठीक है। तो दोस्तों चलिए अब अगला प्रश्न देखेंगे जल्दी से। तो दोस्तों आपके सामने तीसरा प्रश्न ये दे रखा है कि यदि ए अनुपात बी एक अनुपात दो में हो, बी अनुपात सी थ्री अनुपात फोर, सी अनुपात डी सिक्स रेशियो नाइन तथा डी अनुपात ई कितना है बारह अनुपात सोलह में हो, ठीक है दोस्तों। तो आपको क्या निकालना है, ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी। तो दोस्तों हमने आपको सबसे पहले बताया था कि ऐसे प्रश्नों को करने से पहले जैसे इसमें कपल क्या होगा, बी सी और डी से मतलब है दोस्तों, ठीक है। कहने का मतलब बस इतना है कि बी एक बी दूसरे बी से दोस्तों तभी जुड़ेगा जब ये दोनों बराबर होंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, पहला क्या दे रखा है दोस्तों आपको, ए अनुपात बी दे रखा है एक अनुपात दो, ठीक है दोस्तों। और दूसरा क्या दे रखा है दोस्तों आपको, बी अनुपात सी। तो ऐसे आपको बी के नीचे बी लिखेंगे तो ज्यादा आपको समझ में आएगा। तो बी अनुपात सी दोस्तों कितना दे रखा है आपका, तीन अनुपात चार। तो दोस्तों आप ध्यान से देखिए, ये बी है, ये बी है। तो दोस्तों यहाँ पर बी की वैल्यू दो दे रखी है दोस्तों, और यहाँ पर दे रखी है दूसरे वाले में बी की वैल्यू तीन। तो दोस्तों ये कब जुड़ेंगे, जब इसकी वैल्यू या तो तीन कर दें इस बी की, या इसकी वैल्यू दो कर दे। तो दोस्तों ऐसा करना तो करने से कोई फायदा नहीं होगा, घटाना जोड़ भाग करना। सबसे अच्छा तरीका दोस्तों क्या रहेगा आप बताइए। तो दोस्तों इसमें सबसे अच्छा तरीका क्या रहेगा कि आप पहले वाले में तीन से गुणा कर दीजिए, इसमें तीन से गुणा कर देंगे दोस्तों, और दूसरे वाले में आप दो से गुणा कर दीजिए दोस्तों, तो क्या हो जाएगा, तीन दूनी छह हो जाएगा, ये ये भी छह हो जाएगा, तो दोनों जुड़ जाएंगे दोस्तों, ठीक है। पहले हम तीन से गुणा करेंगे तो दोस्तों आपका आ जाएगा थ्री रेशियो सिक्स आ जाएगा, ठीक है, तीन अनुपात छः आ जाएगा अगर आपका पहले का ए अनुपात बी क्या आ जाएगा, और दूसरा क्या आ जाएगा दोस्तों आपका बी अनुपात सी आ जाएगा। जब दो से गुणा करेंगे तो यहाँ पर दो तिहाई छः, ठीक है, दो चौके आठ, ठीक दोस्तों। तो अब देखिए ये, ये बराबर हो गया। तो दोस्तों अब हमें ए अनुपात बी अनुपात सी निकालने में कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो दोस्तों आपका आ जाएगा three ratio six ratio eight, ठीक है दोस्तों। तो ये कब हो सकता है पॉसिबल, याद रखिए दोस्तों, जब बी की वैल्यू दोनों में बराबर होगी, ए अनुपात बी ए अनुपात बी, यहाँ पर भी छह था यहाँ भी छह था, तभी दोस्तों ये जुड़ेंगे, ठीक है, एक साथ होंगे, नहीं तो एक साथ ये नहीं होंगे किसी भी कीमत पर, ठीक है। अब अगला क्या निकालना है दोस्तों हमें, सी अनुपात डी क्या दे रखा है, सी अनुपात डी बराबर दे रखा है दोस्तों आपको छह रेशियो नाइन, तो सी यहाँ पर दोस्तों आपका आठ हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ लिख दीजिए छह रेशियो नाइन। अब इनको जोड़ना है एक करना है दोस्तों। इनको एक करने के लिए क्या करना होगा, या तो यहाँ पर छह से यहाँ पर भी गुणा कर दे और यहाँ पर आठ से गुणा कर दे दोस्तों, ठीक है। तो आठ से अड़तालीस और छह अट्ठे अड़तालीस, तो ये जुड़ जाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो अब आपका अगला रेशियो क्या आ जाएगा, ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी। तो दोस्तों अब हम समझते हैं कि आपको उतना तरीका आता है, super tet का paper दे रहे हैं तो आप डायरेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों छह त्रिक एक अट्ठारह, छह छह छत्तीस, ठीक है, अट्ठारह अनुपात छत्तीस हो जाएगा यहाँ दोस्तों। और जब छः अट्ठे अड़तालीस या आठ छः अड़तालीस कर देंगे तो इनको तो एक ही हो जाएगा। और फिर गुणे दोस्तों आठ गुणे नौ बहत्तर, ठीक है। तो अब बचा दोस्तों आपका क्या निकालना है, लास्ट वाला बच रहा है डी अनुपात ई निकालना, ठीक है। तो डी के नीचे आप डी लिख दीजिएगा, अनुपात ई आगे लिख दीजिएगा। जैसे दोस्तों आपको समझ में आए वैसे कर दीजिएगा, हम तो आपको खाली करके दिखा रहे हैं। paper में आप इससे भी कम टाइम में कर सकते हैं। बारह अनुपात सोलह दे रखा है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर बारह हो जाएगा अनुपात में सोलह, इनको जोड़ना है बस वही उत्तर हो जाएगा, बस ये लास्ट है। तो दोस्तों क्या करेंगे, इसमें हमें देखना होगा डी की वैल्यू यहाँ पर कितनी दे रखी है। पहले वाले में देखिए दोस्तों बहत्तर दिए, दूसरे वाले में बारह दिए। तो एक सबसे अच्छा तरीका क्या है कि इसमें छह से गुणा कर दीजिए, गुणे छह कर देंगे तो बारह छह बहत्तर हो जाएगा दोस्तों ये भी, तो कोई दिक्कत नहीं डी को, और इसमें कोई गुणा करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो गुणा करने के बाद दोस्तों क्या आ जाएगा जल्दी से देखते हैं। तो दोस्तों आ जाएगा आपका अट्ठारह अनुपात छत्तीस अनुपात का अड़तालीस दोस्तों, अनुपात में कितना हो जाएगा बहत्तर ही था, और लास्ट में आ जाएगा सोलह गुणे छह कितना हो जाएगा, सोलह छक्का छियानवे, ठीक है। आपका ये आ गया दोस्तों। बस इसको छोटा कर लीजिए, सिंप्लीफाई कर लीजिए, बस वही उत्तर हो जाएगा आपका। इसको भाग कर लेते हैं, किससे जाएगा दोस्तों, सभी में कौन सा संख्या से कट जाएगा आपको पता है, हाँ छः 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 से ये कट जाएगी, यस। तो दोस्तों सभी को छः से भाग दे देंगे, ठीक है। तो आ जाएगा छः त्रिक अट्ठारह, छः में छत्तीस में भाग देंगे, छः छः छत्तीस होता है, छः अट्ठे अड़तालीस होता है दोस्तों। देखिए सिंप्लीफाई कर देंगे उतना सही रहता है, छः कम छः, छः दूनी बारह, और लास्ट में आ जाएगा दोस्तों छः कम छः, छः छः छत्तीस। तो मतलब आपको उत्तर क्या आ जाएगा फाइनल, तीन अनुपात छः अनुपात आठ अनुपात बारह अनुपात सोलह, ठीक है दोस्तों। तो यही सबसे अच्छा तरीका रहेगा करने का। अगर आपको paper में ऐसा प्रश्न मिलेगा तो दोस्तों आपको बस यही याद रखना कि आपके जो ए अनुपात बी और बी अनुपात सी तब जुड़ेंगे जब दोनों में बी की वैल्यू बराबर होगी। सी और सी अनुपात मतलब बी अनुपात सी और सी अनुपात डी, देखिए बी अनुपात सी और सी अनुपात डी दोस्तों तब तक नहीं जुड़ सकते जब तक दोनों की वैल्यू सी की वैल्यू बराबर ना हो दोनों में। तो बस इसी बात का ध्यान रखना होगा, जो कपल होंगे उनकी वैल्यू हमेशा सेम होगी। तो एक अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, ऐसा ही कुछ। तो दोस्तों चौथा प्रश्न क्या है आपके लिए कि ए बी तथा सी के मासिक वेतन में दो अनुपात तीन अनुपात पाँच में है, यदि सी का मासिक वेतन, ठीक है, ए के मासिक वेतन से बारह हजार रुपये अधिक है तो बी का वार्षिक वेतन कितना होगा। दोस्तों सबसे बड़ी बात है, आपको ध्यान देना होगा, क्या लिखा है, बी का वार्षिक वेतन, ठीक है, वार्षिक मतलब कि बी एक साल में कितना कमाता है।
अगर हम मासिक वेतन से दोस्तों प्रश्न को हल करेंगे तो हमें मासिक वेतन ही आएगा, मतलब एक महीने में कितना कमाता है। तो जो भी आएगा दोस्तों उसको हमें बारह से गुणा करना होगा, जिससे हमें उसके एक साल की कमाई पता चले। उसका मासिक वेतन दे रखा है दो तीन पाँच, ठीक है। तो इसका हम चलिए मान लेते हैं मासिक वेतन है two x three x five x, तो ठीक है तुरंत ही मान लेंगे दोस्तों, इतना टाइम नहीं कि आप लोग को इतना, मतलब आपका paper काफी कम टाइम रह गया, तो दोस्तों आप लोग जल्दी जल्दी आप समझ सकते हैं कि इसका मासिक वेतन ऐसे मान लिया जाएगा। फिर क्या बोला प्रश्न में, आप प्रश्न से ही क्वेश्चन को करेंगे। सी का मासिक वेतन ए के मासिक वेतन से बारह हजार रुपये अधिक है, तो मतलब आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, सी का मासिक वेतन कितना है फाइव एक्स, ए के मासिक वेतन है टू एक्स, ठीक है, से बारह हजार रुपये अधिक कर दीजिए, प्लस बारह हजार, ठीक है ना दोस्तों, बारह हजार है ना। तो कितना हो जाएगा फाइव एक्स इधर टू एक्स इधर आ जाएगा दोस्तों, तो बचेगा ये थ्री एक्स, मतलब पाँच माइनस दो हो जाएगा, ठीक है। Five x minus two x बराबर दोस्तों आपका कितना आ जाएगा थ्री एक्स बराबर हो जाएगा दोस्तों आपका बारह हजार, ठीक है। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहीं से काट लेते हैं, तीन एकम तीन, तीन चौक बारह, चार हजार, ठीक है दोस्तों। तो एक्स की वैल्यू आ गई आपकी चार हजार, तो मतलब हम सभी की मासिक वेतन निकाल सकते हैं। अगर दोस्तों अगर पूछा जाए कि ए का मासिक वेतन कितना होगा, ठीक है, तो दो गुणे चार हजार कर देंगे। क्या करेंगे, दो गुणे चार हजार, यहाँ एक्स की जगह चार हजार रख देंगे। बी का निकालना हो तो दो तीन गुणे चार हजार और सी का निकालना है तो पांच गुणे चार हजार। तो हमें सबका मासिक वेतन निकल जाएगा। हमें प्रश्न में क्या बोला गया, बी का वार्षिक वेतन, तो पहले बी का मासिक वेतन निकालते दोस्तों। बी का मासिक वेतन हमें दे रखा है थ्री एक्स, तो मतलब थ्री गुणे चार हजार, तो मतलब बी एक महीने में चार तीन बारह, बारह हजार रुपये वो मंथली कमाता है दोस्तों, ठीक है। तो एक साल में कितना कमाएगा दोस्तों, वो एक महीने में बारह हजार रुपये कमाता है, तो दोस्तों वो एक साल में कितना कमाएगा, चलिए आइए जानते हैं कि एक महीने में बारह हजार कमा रहा है तो एक साल में कितना कमाएगा। एक साल में होते बारह महीने, तो बारह महीने गुणे एक महीने की उसकी सैलरी बारह हजार, ठीक है, जो आएगा वो उत्तर होगा। बारह गुणे बारह होता है एक सौ चौवालीस, ठीक है, और बचे जीरो एक दो तीन, मतलब दोस्तों वो एक साल में इतने रुपए कमाता है, बस उसका ये उत्तर हो जाएगा। आप लोग दोस्तों कैसे भी करेंगे आसानी से आ जाएगा। दोस्तों हो सकता है आपके विकल्प में बारह हजार भी दे रखा हो, तो आप लोग जल्दबाजी में बारह हजार को टिक मत करिएगा, आप लोग को प्रश्न पढ़ने में जल्दबाजी नहीं करनी है दोस्तों, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट होता है लास्ट में क्या लिखा यही ध्यान देना, क्योंकि paper में दोस्तों आपको पता है उस समय आपको प्रॉब्लम्स होगी, टेंशन होगा, क्या होगा यार, सभी को होती है। तो आप लोग वहाँ सोच लेंगे कि भाई बी का ये मासिक वेतन ही निकालना होगा, जल्दी से टिक करो चलते बनो। लेकिन ध्यान से आप पढ़ लेंगे कि बी का वार्षिक वेतन इस प्रश्न में पूछा था। तो बस हमारा कॉन्सेप्ट यही था कि आप लोग ध्यान दीजिए पढ़ने में, प्रश्न क्या पूछ रहा है आपसे। तो चलिए एक और प्रश्न लेते हैं। तो दोस्तों एक अलग तरह का क्वेश्चन आपके लिए कि वह सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जिससे अड़तीस, पैंतालीस एवं बावन में भाग देने पर क्रमशः दो, तीन व चार बचते हैं। दोस्तों ऐसे प्रश्न काफी काफी बार पूछे जाते हैं, तो आपको ध्यान देना है कि जो सीरियल से दिया गया होगा, ठीक है, और जितने बचे हैं दो तीन चार, तो सभी में से उतना उतना घटा लेंगे। अड़तीस में से दो घटा लेंगे दोस्तों, ठीक है, अड़तीस में दो घटा लेंगे, पैंतालीस में कितना घटा लेंगे दोस्तों, तीन बच रहा है, और बावन से चार, ठीक है, बावन माइनस चार, तो दोस्तों कितना आ जाएगा, अड़तीस में से दो गया छत्तीस। ऐसे प्रश्न दोस्तों आएंगे, आप लोग को दिमाग नहीं लगाना रहेगा, बस थोड़ी सी ट्रिक चाहिए होगी। बावन से चार गया अड़तालीस, ठीक है। उसके बाद जो हमारी संख्या ये आती है ना, बस उसका मासा निकाल देंगे, वही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों मासा सबसे आसान तरीका क्या है, देख ले, छत्तीस में छह से भाग जा रहा है, छह छह छत्तीस, छह सत्ते बयालीस और छह अट्ठे अड़तालीस, मतलब सब में छह कॉमन है, तो मतलब इसका मासा क्या हो जाएगा आपका छह सिक्स हो जाएगा। बस ये सिंपल सा आंसर था दोस्तों। आप इसका आंसर क्या बोल देंगे, सबसे बड़ी संख्या क्या होगी वो छह हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो आपको समझ में आ गया। तो चाहे एक बार ट्राई कर लीजिए आप, छह से भाग दीजिए अड़तीस में, छह छह छत्तीस, दो बच रहा शेष, और छह सत्ते बयालीस यहाँ तीन शेष बच रहा है, और छह अट्ठे अड़तालीस यहाँ चार शेष बच रहा है। ठीक है, तो इसको आप ट्राई भी कर सकते हैं, चेक भी कर सकते हैं ऑन टाइम प्रूफ के साथ। तो ऐसे क्वेश्चन बहुत ही आसानी से हो जाते हैं दोस्तों। तो एक और क्वेश्चन लेंगे आप आपके लिए। तो दोस्तों देखते हैं सिक्स नंबर प्रश्न कि वह न्यूनतम संख्या कौन सी है जिसमें अठारह, चौबीस, तीस एवं बयालीस से भाग देने पर हर हाल में एक ही शेष बचता हो दोस्तों। ठीक है, किसी भी कीमत पर एक ही शेष बचना चाहिए। तो दोस्तों ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए सबसे अच्छा तरीका क्या होता है, अगर न्यूनतम पूछ रहा है और ये पूछ रहा है तो सबसे पहले दोस्तों इनका लासा ले लेते हैं। कितना हो जाएगा, अठारह, चौबीस, तीस और बयालीस। ठीक है, इसका लासा ले लेंगे तो जो भी आएगा वही होगा। ठीक है, तो सबसे पहले क्या किससे काटते हैं दोस्तों, छह से काटते हैं, छह त्रिक अट्ठारह, जल्दी खत्म करना, छह चौक चौबीस और छह पंजे तीस, छह सत्ते बयालीस दोस्तों। ठीक है, तो अब सब अलग अलग हो गया, मतलब क्या हो गया, इसका लासा क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन छह गुणे तीन गुणे चार गुणे पाँच गुणे सेवन। ठीक है, ये आ गया इसका लासा, इसका गुणा कर लेंगे, जो आएगा वही लासा हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, अब दो से तीन से काटने से कोई फायदा नहीं है। ठीक है, तो जल्दी से करने के लिए ये सब तरीका आप अपनाएंगे। ठीक है, तो क्या होगा, गुणा करने पर क्या आएगा दोस्तों, छह त्रिक अट्ठारह, अठारह चौक बहत्तर, बहत्तर गुणे पाँच कितना होगा, पाँच दूनी दस। ठीक है, और पाँच सत्ते पैंतीस, एक छत्तीस और गुणे सात, तो सात जीरो में जीरो, सात छह बयालीस का दो हासिल आया चार, सात त्रिक इक्कीस, चार पच्चीस। ठीक है, तो इसका जो आपका एल सी एम आ गया पच्चीस सौ बीस आ गया। कितना है दोस्तों, टू फाइव टू जीरो। ठीक है, एल सी एम आया। और क्या बोला कि उससे भाग देने पर इनसे मतलब अठारह, चौबीस, तीस एवं बयालीस से भाग दे देंगे तो हर हाल में एक ही शेष बचेगा। तो क्या करेंगे, इसमें एक जोड़ देंगे तो आपकी आ जाएगी संख्या आ जाएगी टू फाइव टू वन। ठीक है, इसका उत्तर यही आ जाएगा दोस्तों। आप चाहे तो भाग करके देख लीजिएगा, हर बार एक ही शेषफल आपको मिलेगा। ठीक है, तो आसान से ऐसे क्वेश्चन आते हैं जो paper में आपको कंफ्यूज करते हैं दोस्तों। ठीक है ना, तो हम ये क्वेश्चन इसलिए आपको बता दिए कि आपको ऐसा कुछ क्वेश्चन वहां मिले तो आप लोग ज्यादा दिमाग मत लगाइए यार क्या कौन सा तरीका है क्या करना है। तो सिंपल से ये देखते हैं, इनको तुरंत ही इनका एल सी एम निकाल देंगे और जो आएगा एल सी एम उसमें एक जोड़ देंगे, बस यही हो गया। तो दोस्तों चलिए देखते हैं अगला किस टाइप का प्रश्न होगा। तो दोस्तों देखते हैं सातवां प्रश्न क्या है कि एक व्यक्ति ने दो वस्तुएं अड़तालीस सौ रुपए में खरीदी। ठीक है, एक को पच्चीस प्रतिशत लाभ तथा एक को पच्चीस प्रतिशत हानि पर बेच दिया। ठीक है, मतलब एक ही वस्तु है जिसको अड़तालीस सौ में खरीद के एक को लाभ में बेचा और एक को हानि में। ठीक है, यदि वस्तुओं के विक्रय मूल्य बराबर हो तो कुल लाभ या हानि कितनी होगी। तो दोस्तों ऐसे प्रश्नों को करने के लिए हम क्या करते हैं, चलिए आइए जानते हैं। तो दोस्तों इसके लिए एक फार्मूला देखते हैं कि जब लाभ एवं हानि प्रतिशत के बराबर है तब यह कारगर है। ठीक है, क्या होना चाहिए इसके लिए दोस्तों, कंडीशन क्या है, जब लाभ एवं हानि के परसेंटेज बराबर। जैसे यहाँ पर क्या बोला गया दोस्तों, पच्चीस प्रतिशत लाभ है और पच्चीस परसेंट ही हानि, तो मतलब दोनों बराबर होगा। तो हम ये फार्मूला यूज कर सकते हैं आपका x plus y plus x y upon hundred, ठीक है। प्लस या माइनस का चिन्ह देखिए पढ़िए, प्लस या माइनस का चिन्ह लाभ या हानि के अनुसार लगेगा। अगर दोस्तों लाभ है तो प्लस का साइन, माइनस होगा तो आपका हानि का साइन, ठीक है। मतलब जो हानि होगी तो हम माइनस का चिन्ह लेंगे। ध्यान रखें कि इस तरह के सवाल में से ट्रिक तभी काम करेगी जब विक्रय मूल्य बराबर हो, क्रय मूल्य नहीं। दोस्तों याद रखिएगा ऐसे ट्रिक हमेशा उन्हीं प्रश्नों में लगेगी जब विक्रय मूल्य, देखिए यहाँ पर जैसे लिखा विक्रय मूल्य बराबर होंगे तभी, नहीं तो ये फार्मूला यूज नहीं कर सकते आप, ठीक है। तो चलिए दोस्तों कर लिया जाए इस प्रश्न को। इसमें क्या बोला था, अड़तालीस सौ में खरीदी, इतना लाभ और इतनी हानि, ठीक है। लाभ को लिख लेते पच्चीस, फिर हानि हो रही तो दोस्तों यहाँ माइनस का चिन्ह लेंगे, इंटू माइनस पच्चीस एवं एक्स वाई होता फार्मूला, आपको फार्मूला फिर से लिख दे रहे हैं, एक्स प्लस वाई प्लस का एक्स वाई अपॉन हंड्रेड, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों कर लेते हैं फिर एक्स इंटू वाई, तो मतलब पच्चीस गुणे पच्चीस करेंगे ऊपर अपॉन हंड्रेड लिख देंगे, ठीक है। तो दोस्तों क्या होगा, पच्चीस ये पच्चीस कट गया, बचा कितना ये माइनस पच्चीस गुणे पच्चीस कितना होता है, पच्चीस का वर्ग दोस्तों छह सौ पच्चीस बटे हंड्रेड, ठीक है। तो आपको उत्तर क्या आ जाएगा, सौ से भाग करेंगे दशमलव का चिन्ह लग जाएगा सिक्स दशमलव दो पाँच, छह दशमलव दो पाँच प्रतिशत। दोस्तों आप प्रश्न में देख रहे हैं कि यहाँ माइनस का साइन आ रहा है, ठीक है। माइनस का चिन्ह का मतलब सिंपल सी बात होगी कि यहाँ पर क्या होगा, क्या बोला गया है कि दोस्तों कुल लाभ या हानि कितनी होगी, तो माइनस का जो चिन्ह होगा ऋणात्मक वो ये दिखाएगा कि यहाँ पर हानि हो रही है, ठीक है। तो ये उत्तर हो जाएगा आपका कि माइनस छह दशमलव दो पाँच हानि हो रही है, ठीक है। हो सकता है विकल्प में आपको लिखा होगा कि लाभ हो रहा है क्या माइनस छह दशमलव मतलब छह दशमलव दो पाँच का, तो आपको ये ध्यान रखना है। तो अगला प्रश्न देखेंगे अब। तो दोस्तों आठवां प्रश्न क्या है आपके सामने कि x plus one by x बराबर तीन दे रखा है, तो हो तो three x square minus four x plus three का मान क्या होगा, अपॉन में ये दे रखा है, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए जो सबसे पहले दिया गया है अलजेब्रा से अगर ऐसे क्वेश्चन आए है तो सबसे पहले वो लिख लीजिएगा। क्या दे रखा है दोस्तों, एक्स स्क्वायर, हम्म फिर से करते दोस्तों, ठीक है। X plus one by x बराबर आपको क्या दे रखा है दोस्तों, तीन दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ से क्या निकाल सकते हैं हम लोग, यहाँ से तिरछा गुणा कर लेंगे दोस्तों तो क्या आ जाएगा आपका x square plus one, x उधर चला जाएगा तो दोस्तों आ जाएगा थ्री एक्स, ठीक है। हमें एक्स स्क्वायर प्लस वन की वैल्यू पता चल गई क्या होगी, ठीक है दोस्तों। तो इसकी वैल्यू हम यहाँ पुट करेंगे, देखिए एक्स स्क्वायर प्लस वन है, ठीक है। तो आपको दिमाग से खेलना, ऊपर क्या बोला गया three x square plus three की वैल्यू चाहिए दोस्तों। इसमें दोनों पक्षों में तीन से अगर गुणा कर देंगे तो क्या आ जाएगा, ये थ्री एक्स स्क्वायर आ जाएगा प्लस थ्री एक्स आ जाएगा यहाँ पर, सॉरी प्लस थ्री बराबर आ जाएगा यहाँ पर नाइन से हो जाएगा ना, थ्री से गुणा होगा तो यहाँ पर आ जाएगा नौ एक्स। इसमें क्या क्या आ गया, इस समीकरण मान लीजिए इसको एक था, इसमें हमें तीन से गुणा कर दिया तो हमें समीकरण दो मिला, ठीक है दोस्तों। इससे गुणा करने पर हमें समीकरण दो मिल गया। तो अब क्या क्या करना है, देखिए हमें इक्वेशन क्या दी गई थी शुरुआत में, ये दी गई थी, इसको लिख लेते हैं बगल में three x square एक साथ लिख लेते हैं दोस्तों इसको, आगे प्लस का तीन पहले लिख लेते हैं, माइनस फोर एक्स बाद में लिखते हैं, ठीक है, चाहे जैसे लिख ले कोई दिक्कत नहीं होता। एक्स स्क्वायर प्लस का वन लिख लेते हैं दोस्तों, फिर माइनस एक्स लिखते हैं, <clears throat> ठीक है, चाहे जैसे लिख लें आप, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए दोस्तों हमने three x square plus three, ठीक है, इसकी वैल्यू हमने यहाँ पर निकाल ली, three x square plus three की वैल्यू होती है नाइन एक्स, और हमने फिर क्या निकाला, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स की वैल्यू यहाँ पर निकाल ली है, ठीक है, sorry x square plus one की। तो बस हमें वैल्यू पुट करनी है, क्वेश्चन खत्म हो गया। और क्या three x square plus three की जगह हम क्या रखेंगे, नाइन एक्स रखेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पर नाइन एक्स रख दीजिए, और क्वेश्चन में क्या दिया गया है, माइनस फोर एक्स पहले से दिया गया है, है ना, फोर एक्स, ठीक है। अपान में क्या हो जाएगा दोस्तों आपका एक्स स्क्वायर प्लस वन की जगह क्या रखेंगे, थ्री एक्स, तो यहाँ हो जाएगा आपका थ्री एक्स माइनस एक्स। तो दोस्तों नाइन एक्स में फोर एक्स घटा बचेगा फाइव एक्स अपॉन दोस्तों nine sorry three x minus x बचेगा आपका टू एक्स। तो दोस्तों एक्स एक्स कट जाएगा, ये आपका आंसर आ जाएगा पाँच बटे दो। तो दोस्तों ऐसे अलजेब्रा से क्वेश्चन बन सकते हैं, तो आपको तैयार रहना है कि अलजेब्रा से कोई क्वेश्चन आएगा तो आप जल्द से जल्द दिमाग से ट्रिक से खेलेंगे, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन में आप देखते हैं सबसे पहले ये दिमाग लगाएंगे, जैसे दोस्तों यहाँ हमने क्या बनाया, ये दिया था आपको, ठीक है। तो सबसे पहले हमने क्या लिखा था, ये लिखा था x plus one by x बराबर थ्री, तो हमने इसका गुणा कर लिया, ठीक है। तो ये हुआ आपका तिरछा गुणा था एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर थ्री एक्स। तो ऐसे क्वेश्चन में हम देखेंगे कुछ कॉमन हो रहा है क्या, तो उसको जो निकालना है हमें उसको भी ध्यान देना होगा, ठीक है ना। उसकी सहायता से ही आप आसानी से जल्द से जल्द कर पाएंगे। तो देखते हैं एक और क्वेश्चन। तो दोस्तों देखेंगे आज नौवां प्रश्न कि त्रिभुज ए बी सी में बी सी को बिंदु P तक बढ़ाया गया है दोस्तों, डी एफ क्रमशः ए बी व ए सी के मध्य बिंदु है। त्रिभुज डी एफ पी क्षेत्रफल त्रिभुज ए बी सी क्षेत्रफल हमें निकालना है दोस्तों, इन दोनों क्षेत्रफल का रेशियो निकालना है। तो दोस्तों आइए बना लेते हैं एक त्रिभुज, कैसे कैसे बनना है, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंस होगा आपको त्रिभुज बनाना, कि डायग्राम बनाना आता है कि नहीं। तो आपको त्रिभुज क्या था दोस्तों, ए बी और सी था, ठीक है। तो प्रश्न में क्या बोला गया था, त्रिभुज A B C, B C को देखो दोस्तों यहाँ देखिए ध्यान से, बी सी को बिंदु पी तक बढ़ाया गया, तो जो बी सी भुजा आप इसको बिंदु पी तक बढ़ा दीजिए, ठीक है। तो कहीं बिंदु ये होगा पी, ठीक है। डी एफ क्रमशः ए बी और ए सी के मध्य बिंदु हैं, क्या डी और एफ, ए बी व ए सी के। तो इसको ग्रीन से बना लेते हैं दोस्तों, मान लेते हैं दोस्तों ये डी है, ये एफ है, ठीक है, ए बी व ए सी के मध्य बिंदु हो गए, ठीक है, इसको मिला लेते हैं। फिर उसके बाद क्या दोस्तों, त्रिभुज डी एफ पी का क्षेत्रफल हमें निकालना है, डी एफ पी का। तो दोस्तों ऐसे त्रिभुज बना लीजिए, इसको बिंदु पी पर मिलाना है, ठीक है। तो ये आपका एक त्रिभुज बन गया। तो दोस्तों इसका मध्य बिंदु ये है, तो इसका मध्य बिंदु ई होगा यहाँ पर, ठीक है। मान लेते हैं बिंदु ई है, तो इनको भी मिला लेते हैं दोस्तों।
तो दोस्तों आपको डायग्राम में एक चीज नजर आ रही होगी, तो आपको एक चीज पता चल रही होगी, वो चीज क्या है, जो भुजा ये होगी, देखिए ये त्रिभुज बराबर हो गया होगा दोस्तों, ठीक है, इस डायग्राम से दो तीन, दोस्तों इसको सबको एक ही लिख दीजिए आप, ठीक है, सब बराबर है ना, तो सबका रेशियो सेम है, ठीक है। तो दोस्तों इससे ये एक चीज प्रूफ हो गया, जो त्रिभुज डी एफ ई का क्षेत्रफल होगा दोस्तों, त्रिभुज डी एफ ई का क्षेत्रफल होगा, ठीक है, का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा दोस्तों आपका त्रिभुज डी एफ पी, ठीक है, जो ये वाला देखिए डी एफ और पी का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा दोस्तों। जो इसका क्षेत्रफल होगा इसके अंदर वाले का दोस्तों हाईलाइट करते हैं, जो इसका क्षेत्रफल होगा ये वाला वो इसके भी बराबर हो जाएगा आपके, ठीक है। तो इसका क्या क्षेत्रफल है इसका, डी एफ पी का, त्रिभुज डी एफ पी का क्षेत्रफल, ठीक है। तो इसका क्षेत्रफल दोस्तों कितना हो जाएगा दोस्तों, त्रिभुज डी एफ पी का क्षेत्रफल हो जाएगा आपका वन, ठीक है, कितना हो जाएगा दोस्तों वन। तो दोस्तों आपका त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, चलिए देखते हैं। त्रिभुज आपके ए बी सी का क्षेत्रफल हो जाएगा, का क्षेत्रफल हो जाएगा दोस्तों फोर हो जाएगा, ठीक है, वन टू थ्री फोर, ठीक है दोस्तों। तो आपका क्या निकालना था प्रश्न में, क्या बोला गया था आपके, त्रिभुज डी एफ पी का क्षेत्रफल अनुपात है त्रिभुज ए बी सी का। तो हमें पता है कि त्रिभुज डी एफ पी का क्षेत्रफल वन है और त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल फोर है दोस्तों, ठीक है। तो आपका अभिष्ट अनुपात आ जाएगा एक अनुपात चार, आपका यही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों आइए आज का लास्ट क्वेश्चन देखेंगे जो काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए और एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, तो उसको जरूर देखें। तो दोस्तों आज का अंतिम और लास्ट प्रश्न क्या रहा, दसवां प्रश्न, कि यदि x plus one by x बराबर दो है, ठीक है दोस्तों, तो आपसे पूछा क्या गया, x की पावर सत्तर अपॉन एक बटे x की पावर सत्तर का मान बताइए। तो दोस्तों इसमें आंख बंद करके आप बोल देंगे दो होगा उत्तर, एक सेकंड में। ऐसे क्वेश्चन को आपको एक सेकंड में नहीं लगाना चाहिए। होता क्या दोस्तों, अगर आप कभी आपको ये दिया गया है जैसे x plus one by x बराबर दो दे रखा है, ठीक है, क्या दिया आपको बराबर में दो दे रखा है, ठीक है। अगर आपको मान लीजिए आपसे पूछा गया x की पावर सत्तर, ठीक है, या कुछ भी पूछा जाए, अगर आप इसका स्क्वायर करेंगे, पहले मान लीजिए आपसे ये पूछा गया होता दोस्तों कि x square plus one by x square की वैल्यू क्या होगी, ठीक है, तो इसका भी आपने फार्मूला पढ़ा हुआ है कि के स्क्वायर माइनस टू होता है, ठीक है। तो चलिए फार्मूला छोड़ते हैं अभी। तो अगर मान लेते हैं अगर आप इस इक्वेशन में समीकरण में दोनों तो पक्षों में गुणा स्क्वायर करते हैं, जैसे मान लीजिए आप इसको दोनों पक्षों में वर्ग करते हैं, जैसे x plus one by x का वर्ग करते हैं आप स्क्वायर और दो का स्क्वायर, तो क्या आता है दोस्तों ये देखते हैं, ये आ जाता आपका एक्स स्क्वायर आ जाता, plus one by x square आता, ठीक है। फिर प्लस का क्या आता दोस्तों, दो गुणे x into one by x, यही आता ना आपका बराबर चार, ठीक है। ये एक्स एक्स कट जाता तो आपका क्या बचता है, x square plus one by x square, ठीक है, तो प्लस दो बराबर चार, तो चार उधर जाता दो से कट जाता दोस्तों कितना आता है टू आ जाता, मतलब x square plus one by x square की वैल्यू आती है आपकी टू। तो दोस्तों कभी भी आपको x square plus one by x, मतलब एक चीज याद रखिए लोग, आप लोग याद कर लीजिए, रट्टा मान लीजिए कि कभी ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि x की power n plus one by x की पावर n, ठीक है, अगर आपको कभी भी ऐसा दिया गया दोस्तों x plus one by x बराबर टू, ठीक है, अगर ये आपको कभी दिया गया है दोस्तों और पूछा जाए आपसे x की power n plus one by x की पावर n, इसकी वैल्यू क्या होगी, तो इसकी वैल्यू हमेशा टू ही आएगी। अगर आपसे कोई पूछ ले कि दोस्तों अगर x plus one by x बराबर दे रखा है टू दे रखा है दोस्तों, ठीक है, अगर आपसे कोई पूछे कि x की पावर एक हज़ार एक प्लस वन बाई एक्स की पावर एक हज़ार एक, ठीक है, इसकी वैल्यू बताइए, तो आप बिना सोचे समझे बोल देंगे इसका उत्तर दो होगा, ठीक है ना। लेकिन याद रखिएगा दोस्तों कि हमेशा जो घात होगी बराबर होनी चाहिए, जैसे x की पावर एक हज़ार एक थी, यहाँ भी x की पावर एक हज़ार एक थी, और हमेशा क्वेश्चन में क्या दिया रहना चाहिए, x plus one by x बराबर टू। अगर दोस्तों क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज होता है कि जैसे लिखा होता है x plus one by x बराबर फोर, तो दोस्तों यहाँ पर वो फार्मूला यूज नहीं होगा। यहाँ पर क्या यूज होगा, जैसे मान लीजिए इसमें पूछा गया होता, ये दिया होता वैल्यू, तो और हमसे पूछता है कि x plus x square plus one by x square का वैल्यू निकालिए, तो दोस्तों हम इसमें क्या यूज करते हैं, इसमें सिंपल सा फार्मूला यूज करते हैं कि x square plus one by x square बराबर के स्क्वायर माइनस टू, इसमें ये फार्मूला यूज होता है आपका, ठीक है। के की जगह आप रख देते चार, तो चार के स्क्वायर हो जाता दोस्तों माइनस टू, तो कितना आ जाता दोस्तों सोलह माइनस दो बचा चौदह। तो दोस्तों इस प्रश्न को ऐसे किया जाता है, ठीक है ना। तो आप लोग सीख लीजिए दोस्तों कि कैसे कैसे करते हैं, लेकिन paper में कभी कभी ऐसा सिंपल क्वेश्चन आ जाता है कि x plus one by x बराबर टू दे रखा होता है दोस्तों, तो पूछता है कि x power सत्तर बटे वन एक बटे x की पावर सत्तर का मान ज्ञात करें। तो आप लोग दोस्तों सोचने लगेंगे, टाइम वेस्ट होगा, तो हमने सोचा कि ये क्यों ना आज का एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बनाया जाए जो विद इन वन सेकेंड में आप सॉल्व कर सके, ठीक है। तो दोस्तों चलिए अगली वीडियो पार्ट टू आज ही आएगी शाम तक, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखिए और मैथ के अधिक से अधिक क्वेश्चन करते रहिए।